नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे YouTube channel bhakti gyan tyohar में स्वागत है। आज मैं आपको भगवान पर भरोसे की एक बहुत ही सुंदर कहानी सुनाने जा रही हूँ। अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो कमेंट बॉक्स में ओम भगवते वासुदेवाय नमः जरूर लिखिए। साथ ही अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। अब सुनिए ये कहानी। किसी गांव में एक औरत रहती थी। वह अपने परिवार के साथ रहती थी। उसके एक बेटा भी था। उसका बेटा आठ साल का था। वह औरत बहुत ही धार्मिक थी, लेकिन उसे कामकाज में पूजा पाठ का समय नहीं मिलता था। तो वह औरत काम करते करते ओम भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप किया करती थी। अलग से पूजा का समय तो उसके पास नहीं था, लेकिन वह इस मंत्र का जाप हमेशा करती रहती थी। एक दिन की बात है, वह औरत रोटी बनाते बनाते ओम भगवते वासुदेवाय नमः का जाप कर रही थी। तभी अचानक उसने एक आवाज सुनी और अपने बेटे की चीख सुनी। तो वह दौड़कर आंगन की तरफ गई तो उसने देखा उसके आठ साल का बेटा गिरा पड़ा था, उसके खून निकल रहा था, वह खून से लथपथ था। उस औरत को अपने बेटे को देखकर मन हुआ कि वह जोर जोर से रोए, लेकिन उसके घर में कोई नहीं था तो वह रोकर भी किसे बुलाती। फिर उसको अपने बेटे को भी संभालना था। वह दौड़कर नीचे गई तो देखा उसका बेटा आधी बेहोशी में माँ माँ की रट लगाए हुए है। अंदर की ममता ने आंखों से निकलकर अपनी मौजूदगी का एहसास करवाया। उस औरत का दस दिन पहले ही अपेंडिक्स का ऑपरेशन हुआ था। इसके बावजूद भी न जाने कहां से उस औरत में इतनी शक्ति आ गई कि वह अपने बेटे को गोद में उठाकर पड़ोस के नर्सिंग होम की तरफ दौड़ी। रास्ते भर भगवान को जी भरकर वह कोसती रही और बड़बड़ाती रही, हे कन्हैया, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था जो मेरे ही बच्चे को तुमने इतनी तकलीफ दी। यही कहते कहते वह नर्सिंग होम पहुंच गई। डॉक्टर साहब मिल गए और समय पर इलाज होने पर उसका बेटा बिल्कुल ठीक हो गया। उसके बेटे की चोटें गहरी नहीं थीं, ऊपरी थीं, तो कोई खास परेशानी नहीं हुई। रात को घर पर जब सब टीवी देख रहे थे तब उस औरत का मन बेचैन था। भगवान से विरक्त होने लगी थी।
एक माँ की ममता प्रभु सत्ता को चुनौती दे रही थी। उसके दिमाग में दिन की सारी घटना चलचित्र की तरह चलने लगी कि कैसे उसका बेटा आंगन में गिरा। एकाएक उसकी आत्मा सिहर उठी कि कल ही तो पुराने चापाकल का पाइप का टुकड़ा आंगन से हटवाया है, ठीक उसी जगह जहां बेटा गिरा पड़ा था। कि अगर कल मिस्त्री न आया होता तो क्या होता। तो उसका हाथ अब अपने पेट की तरफ गया जहां टांके अभी हरे ही थे ऑपरेशन के। आश्चर्य हुआ कि उसने 20-22 किलो के अपने बेटे को उठाया कैसे, कैसे वो आधा किलोमीटर तक दौड़ती चली गई। उसे फूल से भी हल्का लग रहा था अपना बेटा। वैसे तो वो कपड़ों की बाल्टी तक छत पर नहीं ले जा पाती। फिर उसे ख्याल आया कि डॉक्टर साहब तो दो बजे तक ही रहते हैं और जब वो पहुंची तो साढ़े तीन बज रहे थे। उसके जाते ही तुरंत इलाज हुआ, मानो किसी ने उन्हें रोक रखा था। उसका सर प्रभु चरणों में श्रद्धा से झुक गया। अब वो सारा खेल समझ चुकी थी। मन ही मन प्रभु से अपने शब्दों के लिए क्षमा मांगी। तभी टीवी पर उसका ध्यान गया तो प्रवचन आ रहा था कि प्रभु कहते हैं, मैं तुम्हारे आने वाले संकट रोक नहीं सकता, लेकिन तुम्हें इतनी शक्ति दे सकता हूँ कि तुम आसानी से उन्हें पार कर सको। तुम्हारी राह आसान कर सकता हूँ, बस धर्म के मार्ग पर चलते रहो। उस औरत ने घर के मंदिर में झांक कर देखा तो भगवान कृष्ण मुस्कुरा रहे थे। हम बहुत बार संकट, समय या खुशी के पल में ईश्वर की कृपा तत्क्षण समझ नहीं पाते, पर बाद में ये एहसास हो जाता है कि ये सिर्फ ईश्वर की ही कृपा थी। ऐसे वक्त श्रद्धा, आस्था और धैर्य बनाए रखें। जय हो भगवान कृष्ण की। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद।